तेजस्वी प्रकाश के लिए ये वीकेंड काफी एहम रहा तेजस्वी प्रकाश को हर कोई दुश्मन जो है फिनाले में नहीं पहुचाना चाहता था तेजस्वी प्रकाश के आसुओं का कारण बने उनके दुश्मन तेजस्वी प्रकाश को इगनोर कर रहे है तेजस्वी प्रकाश पर जबरदस्ती टारगेट कर रहे थे उनके दुश्मन तेजस्वी प्रकाश को पूरी तरह से साइट कॉर्नर करने की कोशिश कर रहे थे उनके दुश्मन लेकिन तेजस्वी प्रकाश पूरी तरह से इमोशन होते वे नजर आई लेकिन उन्होंने हार नहीं माना बलकि घायल शेरनी की तरह जवाब दी और सभी को क्या खूब जवाब दी तेजस्वी प्रकाश के आशू पूरी तरह से निकलते वे नजर आए आशूं को देखा आप सभी दश्कों ने ये पूरे के पूरे हपते में और तेजस्वी प्रकाश एक बार फिर सलमान खान के सामने भी अपने आशों को रोक नहीं पाएंगी सलमान खान के सामने अपने आशों को रोक नहीं पाएंगी सलमान खान के सामने फूट फूट कर रोप पड़ेंगी तेजस्वी प्रकाश और तेजस्वी प्रकाश के आंसों को देखकर सलमान खान का भी दिल आज आएगा तेजस्वी प्रकाश पर सलमान खान भी तेजस्वी प्रकाश से महबत करने लगेंगे आईए क्या है बात क्या है पूरी बात पूरे विस्तार से बताएंगे दोस्तों और भाई जान तेजस्वी प्रकाश को मानने वाले हैं अपनी बहन और देने वाले हैं बड़ा सहारा क्या है बात पूरी विस्तार से बताएंगे दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में लेकर इसे पहले चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को आप सब्सक्राइब कर लें बेला ऐकन के खंटे को नहीं दबाया है तो बेला ऐकन के खंटे को आप जरूर दबा लें चलिए आपको बताते हैं आज के खास सिपोर्ट में यही बात सबसे पहले आप सभी दर्शकों को बताना चाहते हैं दोस्तों की पूरे हपते तेजस्वी प्रकास यहां, वो टार्गेट हुई, वीकेंड के वार के एपिसोड में निकलने वाले हैं तेजस्वी प्रकास के आशु सल्मान खान के सामने, और कहने वाली हैं सल्मान सर, मैं तंग आ गई हूं सर, मुझे यहां पर लोग जवरदस्थी रहा झाए तो यहाँ पर कुछ लोग जो है मुझे फेक बुलाते हैं और साती सार मैं यहाँ पर मिरा मेरा जिनदगी ऐसी चल रही है कि पूरी तरह से दुश्वार चल रही है और साती सार कहेंगी कि मुझसे और मेरी बातों से इनको बहुत ज़ादा दिक्कत है और मैं यहां पर रहना नहीं चाहती और साथी-साथ वो बोलेंगी कि मुझे यहां पर काफी परिशान किया जा रहा है और भीता जो हफ्टा था वो मेरे लिए काफी परिशान रहा और मतलब परिशानियों से भरा रहा और मेरे चहरे पर हमेशा स्माइल होती है लेकिन ये इस बात का प्रमार नहीं कि मैं अंदर से खुश हूँ मैं अंदर से पूरी तरह से तूट चुकी हूँ सर ये बात जो है वो कहते हुए नजर आएंगी और उनके आँखों से आसू निकले आपने पूरी तरह से तूट गई हो आपको ऐसा लगना चाहिए कि आपने यहां पर कितने ओडियंस को बनाये हैं यही तो खेल है और इस खेल में आप पास हुई हो यह इस एक्जाम में आप पास हुई हो तेजू यह बात बोलते वे उनका होसला अफ़जाई करते वे नज तरहेंगे यह चीज जो है आप सभी दर्शकों को देखने को मिलेगा इस वीकेंड के वार के एपिसोड में काफी मजा आने वाला है इस वीकेंड के वार के एपिसोड में वैल आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही तब तक के लिए बने रहे हमारे यूटुग चानल के स साथ क्रेक्टिवी नियूस के रिपोर्ट